नमस्कार स्टूडेंट, मैं मिस ज्योति आपका स्वागत करती हूं GK by Jyoti ma'am YouTube channel पर। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन आइकन को ऑन ज़रूर कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम से मिल सके। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने हरियाणा के 18 डिस्ट्रिक्ट की वीडियो बना दी है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें ज़रूर चेक कीजिए। आज हम Palwal डिस्ट्रिक्ट के बारे में बिल्कुल डिटेल से जानेंगे। तो चलिए आज की हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो पलवल है वो 15 अगस्त 2008 को फरीदाबाद से अलग होकर हरियाणा का इक्कीसवां जिला जिला बनाया गया था। ये आपको ध्यान रखना है कि हरियाणा का इक्कीसवां जिला कौन सा था, वो है पलवल। ये 15 अगस्त 2008 को फरीदाबाद से अलग करके बनाया गया है, ये ध्यान रख लेना है। इसके ओल्ड नेम क्या है पलवल के, तो वो है अपलवा एवं अपलव, ये इसके ओल्ड नेम है। पलवल को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो जाना जाता है शुगर सिटी एवं कॉटन सिटी के नाम से इसको जाना जाता है। जो पलवल का एरिया है वो है तेरह सौ उनसठ किलोमीटर स्क्वेयर, ये आपको ध्यान रख लेना है। जो एरिया है वो thirteen fifty nine kilometre square है। और जो यहाँ की पॉपुलेशन है जो कि 2011 में जनगणना हुई थी उसके अनुसार है वो है दस बयालीस सात सौ आठ, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। और यहाँ पर कौन सा टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स है, तो यहाँ पर डबचिक नाम का एक टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स है। पूरे हरियाणा में टोटल 44 टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स हैं और ये सभी टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स के नाम पक्षियों के नाम पर रखे गए हैं और ये सभी हरियाणा टूरिज्म डिपार्टमेंट के अंतर्गत आते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर कौन कौन सी तहसील है, तो वह है पलवल, हाथिल, हाथिन एवं होडल। ये यहाँ पर तीन तहसील है और जो होडल है वो आरक्षित सीट है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। ये हमारी बेसिक बातें थी कि old name, other name, area, population, tourist complex एवं तहसील, ये इसके बारे में हमने जान लिया। फरीदाबाद से अलग होकर हरियाणा का इक्कीसवां जिला बना था पंद्रह अगस्त 2008 को, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे है राक्षस प्रलंबासुर के नाम पर पलवल को बसाया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है और HSSC के एक एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया है कि पलवल को किसके नाम पर बसाया गया है। बहुत सारे ऑप्शन थे, चार ऑप्शन थे और उनमें से एक टिक करना था, तो वो था राक्षस प्रलंबासुर के नाम पर पलवल को बसाया गया है, ठीक है। पलवल में राजा सूरजमल की बारह खंबा छतरी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जो राजा सूरजमल जी हैं उनकी बारह खंबा छतरी कहाँ पर है, तो यह पलवल में है। पलवल के होडल में किशोरी महल है और इसे राजा सूरजमल ने बनवाया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रख लेना है। जो किशोरी हैं ये राजा सूरजमल की पत्नी थी, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
आगे है राजा सूरजमल की हवेली पलवल में है और जो ये सूरजमल के ससुर थे काशीराम जी, इन्होंने ये बनवाई थी, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। जो सूरजमल की हवेली है ये किसने बनवाई थी, तो जो ये सूरजमल के ससुर थे काशीराम जी, उन्होंने बनवाई थी, ठीक है। राजा सूरजमल स्टेडियम पलवल में है और जो राजा सूरजमल से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो सभी पलवल में है, ये आपको ध्यान रख लेना है। और जो किशोरी महल इन्होंने बनवाया था तो यह इनकी पत्नी थी, उन्हीं के नाम पर इन्होंने किशोरी महल का निर्माण करवाया था, ठीक है। और जो किशोरी है वो काशीराम जी की पुत्री थी, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। जो किशोरी तालाब है इसी को सती का तालाब भी बोलते हैं, यह पलवल में है। पलवल के बंचारी गांव में बलराम एवं दाऊजी का मेला लगता है, ये आपको ध्यान रख लेना है। बलराम जिसको हम बोलते हैं दाऊजी, या दाऊजी का मेला कहाँ लगता है, तो यह पलवल के बंचारी गांव में लगता है। Ex navy chief Sunil Lanba Palwal से हैं। जो आर्मी में एक्स नेवी चीफ थे वो उनका संबंध, सुनील लांबा का संबंध पलवल से है, ये आपको ध्यान रख लेना है। पलवल के हसनपुर गांव से यमुना नदी निकलती है। यह हरियाणा का आखिरी गांव है जहां पर जो यमुना नदी है वो यहाँ से निकल जाती है, पलवल के हसन हसनपुर गांव से, और फिर ये आगे यूपी में एंट्री कर लेती है, ठीक है। ये आपको ध्यान रख लेना है। द्रौपदी घाट पर जनवरी माह में मेला लगता है। जो द्रौपदी घाट है वो पलवल में है और यहाँ पर जनवरी के महीने में मेला लगता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है जो गांधी जी थे, जो हरियाणा की पहली बार, गांधी जी की हरियाणा में पहली बार जो गिरफ्तारी है वो पलवल स्टेशन से हुई थी। जो HSSC है वो 10 अप्रैल को मानता है, लेकिन जो पलवल का स्टेशन है, रेलवे स्टेशन, वहाँ पर बड़े बड़े अक्षरों में साफ साफ लिखा हुआ है कि 8 अप्रैल 1919 को महात्मा गांधी जी यहाँ से गिरफ्तार हुए थे। बट HSSC 10 अप्रैल मानती है, तो आपको 10 अप्रैल ही टिक करके आना है, ठीक है। और एक्चुअल में क्या बात है, ये इनकी पहली गिरफ्तारी नहीं थी, ये आए थे बट इनको यहाँ हरियाणा में उतरने नहीं दिया था, इनको वापस ट्रेन से वापस भेज दिया था। जो इनकी एक्चुअल गिरफ्तारी है वो है 30 जुलाई 1919, ये हिसार से गिरफ्तार हुए थे, ये आपको ध्यान रख लेना है। बट HSSC पहले गिरफ्तारी 10 अप्रैल 1919 को मानती है, तो आपको यही टिक करके आना है, ठीक है। और इसी वजह से सुभाष चंद्र बोस जी ने गांधी जी के नाम पे यहाँ 1938 में आश्रम बनवाया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रख लेना है। आगे है लाला राय बहादुर मुरलीधर का जन्म पलवल में 1848 ईस्वी में हुआ था। मटिया महल या, या मीनार किला, इसे मुगलों ने बनवाया था। जो ये मटिया महल है इसको मीनार किला भी बोलते हैं, इसको मुगलों ने बनवाया था। पंचवटी मंदिर पांडवों ने बनवाया था, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे है जो पांडव वन, पांडव मंदिर और पांडव गुफा, ये तीनों होडल में है और माना जाता है यहाँ पांडवों ने अज्ञातवास काटा था। जो ये पांडव वन है, यहाँ पर पांडवों ने अज्ञातवास काटा था। हरियाणा के बहुत से ऐसे गांव एवं जिले हैं जहाँ पर पांडवों ने अज्ञातवास काटा था, उनमें से पलवल का जो पांडव वन है वो भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। मुख्य उद्योग है यहाँ के शक्कर साइकिल बनाने के कारखाने, ये यहाँ के प्रमुख उद्योग हैं। और पलवल में कोडल गांव जिसे सबसे ज़्यादा लिंगानुपात के लिए सम्मानित किया गया है, थर्टीन नाइन्टी वन फीमेल पर वन थाउजेंड मेल हैं, ठीक है। और पहले किया गया था पलवल को, कोडल को, लेकिन अभी मुंदड़ी गांव को सम्मानित किया गया है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। आगे बढ़ते हैं, आगे है पलवल के दुधोल दुधौला गांव में श्री विश्वकर्मा महाविद्यालय है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है और ये इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर अलग तरीके का कोर्स करवाया जाता है, इसलिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि पलवल का जो दुधोल दुधौला गांव है यहाँ पर श्री विश्वकर्मा महाविद्यालय है। और 19 नवंबर 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसकी नींव रखी थी तथा 13 जनवरी 2019 को मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने इसका उद्घाटन किया था। ये बात आपको ध्यान रख लेनी है। और यहाँ पर किस चीज़ का कोर्स कराया जाता है, तो यहाँ पर मिट्टी से बर्तन एवं अन्य चीज़ें बनाने का कोर्स करवाया जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये कि हरियाणा की ऐसी कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसमें मिट्टी से बर्तन एवं अन्य चीज़ें बनाने का कोर्स करवाया जाता है, तो यह दुधौला गांव में श्री विश्वकर्मा यूनिवर्सिटी है। आपको ये ध्यान रख लेना है, ठीक है। आगे है पलवल पुराने समय का सबसे छोटा इक्ता था, महज इसमें चालीस गांव थे, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पलवल का नेतृत्व गफूर अली ने किया था और यहाँ से यक्ष यक्षिणियों की मूर्तियाँ पलवल से मिली हैं। जो नेशनल हाईवे हैं, यहाँ से कौन कौन से नेशनल हाईवे गुजरते हैं, अब हम उनके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ से नेशनल हाईवे 44 एवं कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे गुजरता है। इसकी लंबाई है 135.65 किलोमीटर, ये आपको ध्यान रख लेनी है, ठीक है। अब यहाँ पर कौन कौन से राज्य एवं जिलों के साथ पलवल की सीमा लगती है तो वो अब हम देख लेते हैं। तो एक राज्य की लगती है वो यूपी से लगती है पलवल की सीमा, और तीन जिलों के साथ लगती है वो लगती है नूह, गुरुग्राम और फरीदाबाद। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, वीडियो को अदर स्टडी ग्रुप में शेयर करना।